Hello friends, Radhe Krishna, welcome back to my channel daily hacks with Avilaxmi. Friends, कुर्तियों को तो हम अरेंज कर लेते हैं, लेकिन दुपट्टों की एक समस्या ही बनी रहती है कि हम उन्हें कैसे अरेंज करें। तो ये देखिए, इस वीडियो में कुछ अरेंजिंग टिप्स, कुछ ऑर्गेनाइजिंग टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने लगभग दो साल पहले इसे बनाया था, क्योंकि मैंने आपके साथ इसे शेयर भी किया था कि मैंने इसे कैसे बनाया है, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी। तो ये देखिए, मैंने एक ही हैंगर को यूज़ किया है और जो पुरानी चूड़ियाँ होती हैं ना, उन उन पुरानी चूड़ियों को मैंने जो वेस्ट कपड़ा होता है उसको लपेटा, यानी कि मैंने एक पुरानी साड़ी थी उसे लपेटा इसके ऊपर, जिससे कि यह जो चूड़ियाँ हैं वो थोड़ी सी अच्छी दिखाई दें, और उस, उस उसको मैंने धागे की सहायता से इन्हें जोड़ दिया। यानी कि इसमें जो चूड़ियाँ लगी हुई हैं वह पंद्रह चूड़ियाँ लगी हुई हैं और इसमें बहुत पतली पतली तह बनाकर दुपट्टों को लगा दिया जाता है। दुपट्टे सारे ही जितने भी लगे होते हैं सारे विजिबल होते हैं, यानी कि हम फिफ्टीन दुपट्टों को इसमें लगा सकते हैं। आप और ज़्यादा बड़ा भी इसे बना सकते हैं, यह कितना भी बड़ा बन सकता है, जितनी आप लेयर देना चाहें चूड़ियों की उतनी ही लेयर देते चले जाएं तो यह बहुत और दिखने में भी अच्छा लगता है और दुपट्टे भी सारे विजिबल होते हैं। ये देखिए, यूज़ करना भी बेहद आसान है और कितने सारे दुपट्टे इसमें आ जाते हैं। तो एक तरीका तो मेरा यह है, यह है जैसे मैं दुपट्टे रखती हूँ। और, और ये देखिए, इस तरह के जो कार्डबोर्ड बॉक्स होते हैं, कार्डबोर्ड बॉक्स को मैंने पेंट किया हुआ है और उस बॉक्स में भी मैंने दुपट्टों को अरेंज किया हुआ है और इन्हें भी यूज़ करना बेहद आसान होता है क्योंकि सारे ही दुपट्टे विजिबल होते हैं। और कुछ दुपट्टे ऐसे होते हैं जो कॉटन के होते हैं या फिर इस टाइप के होते हैं कि उनमें सिलवटें वगैरह ज़्यादा आती हैं। उन दुपट्टों को मैं कुछ इस तरह उन्हें तह बनाकर उन्हें रख देती हूँ। तो मेरा यह तरीका आपको कैसा लगा और कौन सा तरीका आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो ये देखिए, यह इस तरह के जो हैंगर होते हैं wardrobe में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। इनमें चार लेयर होती हैं, इसके कारण हम ज़्यादा कपड़े एक हैंगर पर टांग सकते हैं, हैंग कर सकते हैं। तो एक ही हैंगर पे हम चार कपड़े हैंग कर लेंगे। और ये देखिए, जो हुक दिए हुए हैं इसमें हम मास्क या फिर कोई भी चीज़ इसमें हैंग भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, जैसे यह जीन्स आप इसमें हैंग कर सकते हो, कुर्तियाँ हैंग कर सकते हो या लैगी, सब चीज़ें बहुत आसानी से इसमें हैंग हो सकती हैं। मैं आपको हैंग करके दिखाती हूँ। और एक बार हैंग होने के बाद यह चीज़ें बिल्कुल भी गिरती नहीं हैं। जब तक आप चीज़ को नहीं निकालोगे, किसी भी क्लॉथ को आप जब तक नहीं निकालोगे, यह नहीं निकलेगी। यानी कि इसमें बहुत ही अच्छे ढंग से यह फिक्स हो जाती है।
और यह हैंगर दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप इस तरह के जो हैंगर हैं तो उन्हें अपने wardrobe में ज़रूर शामिल करें। यह आपके स्थान को भी बचाएगा, wardrobe में ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े आप इसमें कर सकते हैं। ये देखिए, हम बहुत सारे तरीके के हैंगर अपनी wardrobe में यूज़ करते हैं। तो कुछ इस तरह के जो हैंगर होते हैं, आपको दिखाई दे रहा है, हम स्टील का करके लाते हैं मार्केट से कि स्टील का है, लेकिन कुछ समय बाद हम ये देखते हैं उसमें जंग आने लगता है। तो हमें ये महसूस होता है कि इसमें शायद कुछ मिलावट है, इसके कारण यह जंग आ गया है। तो उसका मैं आपको बहुत ही आसान सा तरीका आपको बताती हूँ, क्योंकि यदि जंग लगे हुए कपड़े पर यदि हम कपड़ा हैंग कर देंगे और यह कपड़ा हम हमारा लगभग छः महीने भी एक ही हैंगर पर वह कपड़ा रह गया, यानी कि हम उस कपड़े को छः महीने बाद यूज़ कर रहे हैं, तो उस कपड़े पर हमारा जंग आने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। तो इसके लिए मैं बहुत ही आसान तरीका आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो किसी भी हैंगर को जिस पे मैं तो लगभग सभी हैंगर पर इसी तरीके को अपनाती हूँ। यह मैंने आपको दिखाने के लिए दो हैंगर अलग किए थे, तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं किस तरह यूज़ करती हूँ हैंगर्स को। और ये देखिए, मैं इस तरह जो न्यूज़पेपर जो होते हैं वह हैंगर पर लगा लेती हूँ। और यह हैंगर मैंने, यह जो न्यूज़पेपर लगा हुआ है यह कम से कम चार पाँच साल आराम से हो गए हैं। और ये देखिए, मैं इस पर डेट आपको बताती हूँ, यह हो रही है इस पर 2017 लिखा हुआ है इस पर, यानी कि लग, लगा हुआ पाँच साल इसे हो गया है इस पर लगे हुए, और इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता। यदि हम न्यूज़पेपर लगाएं तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। पिन की सहायता से बहुत आसानी से इस पर लगा लेते हैं हम। और ये देखिए, या फिर इस तरह आप पॉलीथीन का भी यूज़ कर सकते हैं। जो ये जो हम सामान लेकर आते हैं ना, यह बादाम आमंड की पॉलीथीन है जिसमें बादाम आते हैं, तो उससे उस पॉलीथीन को मैंने लगाया हुआ है और ये साड़ी वाली पॉलीथीन है उसको लगाया हुआ है। तो इससे हमारे जो कपड़े हैं, जब हम इस इस पर हैंग करते हैं तो बिल्कुल सिक्योर रहते हैं, उन पर जंग आने का बिल्कुल भी ख़तरा नहीं होता। और मैं लगभग अपने सभी जो मेरे हैंगर हैं सब पर इसी तरह लगा कर रखती हूँ, जिससे कि मुझे ये ना रहे कि हाँ किसी कपड़े पर जंग आ गया है। अब मैं तीसरा टिप्स आपको देना चाहूँगी, तो ये देखिए, जब हम कोई भी नई चीज़ लेकर आते हैं तो उसमें इस कुछ इस तरह की गोलियाँ निकलती हैं जिस पर लिखा होता है डू नॉट ईट. कोई भी बोतल ले लो, कोई भी सामान ले लेते हो आप, तो उसके ऊपर उसके अंदर यह गोलियाँ निकलती हैं। आप इन गोलियों को क्या करते हो इस, तो या तो फेंक देते हो। तो मैं बहुत ही अच्छा एक यूज़ बताती हूँ आपको इन गोलियों का, कि जब आप किसी कपड़े कपड़ों को जब बहुत लंबे टाइम के लिए रखते हो, यानी कि आप जब सर्दियों के लिए, सर्दियों के कपड़ों को अब आप गर्मियों के लिए रखोगे पैक करके, तो उस टाइम आप इन गोलियों को उन कपड़ों के अंदर डाल दें। यानी कि आपको ये पैकिंग नहीं खोलनी, पैकिंग समेत ही डालना है। तो आप ये देखोगे उनमें ना बदबू होगी और कपड़े आपके बिल्कुल ही अच्छे बने रहेंगे। जो कपड़े काफ़ी लंबे समय तक आपको रखने हैं तो आप इस पैकेट को उसके अंदर डाल दें, इससे वह बिल्कुल सुरक्षित बने रहेंगे। तो ये टिप्स आपको कैसे लगे आप कमेंट करके
ज़रूर बताएँ और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।